जिस्म मिल जाना ही काफी नहीं है क्या, दिलो जान से कब कौन किसका हुआ। एक मुद्दत से वो मेरे साथ है, गरचे एक मुद्दत से वो बिछड़ा हुआ है। सियासत में दिलो जान से कब कौन किसका हुआ है, जिस्म मिल जाना ही काफी होता है। मुद्दतों से लोग साथ होते हैं फिर भी बिछड़े हुए होते हैं। दिल्ली से लेकर पटना तक और पटना से लेकर जयपुर तक राजनीति में यही कवायद और इस कवायद की रवायत चल रही है। बात करेंगे पटना पर भी और जयपुर पर भी और दिल्ली पर भी। शुरुआत कर लेते हैं दिल्ली से, क्योंकि कल दिन भर की मैराथन मीटिंग के बाद आज फिर संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल से कांग्रेस नेता sachin pilot की मुलाकात हुई। उसमें मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से भी लोग शामिल हुए और उस मुलाकात में एक फॉर्मूला निकालने की कोशिश की गई कि sachin pilot ससम्मान कांग्रेस में कैसे रहें और उनका रास्ता क्या हो। sachin pilot के पास जमीन तो बची नहीं, मगर जमीर बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। लोग कह रहे थे पार्टी बनेगी, पार्टी बनेगी, अब पार्टी में बने रहने की लड़ाई लड़ रहे हैं, मगर क्या सफलता मिलेगी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जानते हैं कि आज फैसले का दिन है, लिहाजा उन्होंने अपने सार्वजनिक कार्यक्रम को रद्द करके सारा ध्यान जयपुर में बैठे हुए दिल्ली पर रखे हुए हैं कि चल क्या रहा है। प्रियंका गांधी sachin pilot की पैरवी कर रही हैं क्या, ऐसा कहा जा रहा है पुख्ता तौर पर। ना तो प्रियंका गांधी हमें बताएंगी और ना sachin pilot, मगर मीडिया में, सोशल मीडिया में इस तरह की बातें चल रही हैं कि प्रियंका गांधी लगातार बातचीत में बनी हुई हैं और आखिरी फैसला जब प्लान तैयार हो जाएगा तो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष rahul gandhi से सहमति लेने के बाद करेंगे। अब कांग्रेस ये बात समझती है कि दिलो जान तो मिल नहीं सकता, फिर फॉर्मूला क्या होगा? फॉर्मूला यही हो सकता है कि कांग्रेस महासचिव बनकर वो दिल्ली में रहें या फिर दूसरे प्रदेश में रहें, कहीं भी रहें, कांग्रेस में रहें और rajasthan की राजनीति में वो सम्मानजनक पद पर बने रहें और आगे आगे भविष्य को लेकर कोई वादा किया जाए। वैसे राजनीति में वादे का कोई मायने होता नहीं, मगर फिर भी भरोसे पर दुनिया कायम है। भरोसा नहीं है तो फिर तू कौन और मैं कौन।
मगर क्या फैसला होगा और उस फैसले को लेकर क्या मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कोई घोषणा कर सकते हैं? कहा जा रहा है कर सकते हैं, क्योंकि rahul gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे चाहते हैं कि sachin pilot जिन मांगों को लेकर जनता में उतर चुके हैं, उन मांगों को लेकर कांग्रेस में कोई सकारात्मक पहल हो और उससे कांग्रेस की छवि निखरे और बदले में sachin pilot से कमिटमेंट हो कि वो सरकार को दोबारा लाने की कोशिश करें। खैर, अभी ये बनती बनती बात है, मगर कांग्रेस में बात कभी बनी नहीं, बनते बनते बिगड़ती रही है, इसलिए कुछ कहा नहीं जा सकता है। मगर ये बात कही जा सकती है कि नाधा तो आधा, आधा तो साधा। चलो कम से कम कांग्रेस ने एक शुरुआत तो की है कि अपने घर को कैसे दुरुस्त किया जाए। मुझे लग रहा है कि एक कदम मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को भी बढ़ाना चाहिए और जिस लड़ाई के लिए वो जा रहे हैं उस लड़ाई में एक साथ जाना चाहिए। परिणाम तो जो जनता चाहेगी वही होगा। मगर बीजेपी में क्या चल रहा है? बीजेपी में वसुंधरा राजे कोटा में रैली कर रही हैं लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के इलाके में, और करवा कौन रहा है? लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के धुर विरोधी प्रहलाद गुंजल। मगर कहा जा रहा है कि बड़े मन से लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला पार्टी के साथ हैं, लिहाजा देखना होगा कि वसुंधरा राजे वहां जाती हैं तो क्या बोलती हैं। कुछ लोग तो यह भी कह रहे हैं कि पार्टी के तरफ से कोई इशारा मिला नहीं है, तभी वसुंधरा राजे पार्टी से अलग होकर रैली कर रही हैं। पार्टी से अलग होकर यह कैसे कहा जा सकता है? यह इसलिए कहा जा सकता है कि बीजेपी के जिस भी बड़े नेता से पूछो कि आप जा रहे हैं तो कह रहे हैं कि हमारा कार्यक्रम पहले से तय है। मदन दिलावर से भी पूछा गया, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए थे कोटा में, तो उन्होंने कहा कि मेरा तो बीकानेर का कार्यक्रम है। इसलिए कह रहे हैं कि कांग्रेस का झगड़ा तो सुलझने जा रहा है, मगर बीजेपी का तो उलझता ही जा रहा है। वसुंधरा राजे हालांकि अपनी तरफ से लगातार पहल कर रही हैं, ऐसी बात नहीं है कि पहल नहीं कर रही हैं, भले ही देरी हो गई हो, मगर देखिए किस तरह से राष्ट्रीय स्वयं संघ के लिए वो लगातार सोशल मीडिया पर मुहिम छेड़ी हुई है, क्योंकि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आरएसएस पर हमला बोला था। वो लिख रही हैं कि मुख्यमंत्री जी आरएसएस और भाजपा को कोसने से बाज आए, प्रदेश में दंगे आरएसएस और भाजपा नहीं, अशोक गहलोत की तुष्टिकरण नीति करवाती है। जितनी भी सांप्रदायिक घटनाएं हुई है उनके पीछे कांग्रेस के वोटों की राजनीति है, पर्दे के पीछे रहकर आग लगाने का काम कांग्रेस करती है। संघ और भाजपा तो कांग्रेस की लगाई हुई आग को बुझाती है। एक पर एक, एक पर एक कई ट्वीट उन्होंने किए हैं राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के साथ खड़े होकर। ये काम पहले हो जाता तो लोग कह रहे हैं कि अच्छा होता। और इस तरह के देखिए लगातार वो ट्वीट करती जा रही है कि कैसे सरदार पटेल तथा 1965 में पाकिस्तान से युद्ध के समय लाल बहादुर शास्त्री ने संघ से मदद मांगी थी और संघ हथेली पर जान रखकर सहयोग किया था। लगातार संघ के पक्ष में जो उनके ट्वीट आए हैं और प्रेस विज्ञप्ति आई है, उससे एक बेचैनी का आभास तो होता है, मगर अच्छी बात है, अच्छी बात है अगर ये अपनी तरफ से पहल करती हैं तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अगर कोई, अगर कोई मनमुटाव है तो भुला भी सकता है, क्योंकि देखिए वसुंधरा राजे पार्टी की कद्दावर नेता हैं और rajasthan में बीजेपी के कार्यकर्ता और नेता चाह रहे हैं कि वसुंधरा राजे सक्रिय भूमिका निभाएं, मगर कब निभाएं और कैसे निभाएं, इसे लेकर तो बीजेपी को फैसला करना है। कांग्रेस में तो पहल हो रही है, हालांकि वहां भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के अड़ंगे को कैसे कांग्रेस पार करेगी पता नहीं, मगर यहां भी वसुंधरा राजे के लिए एक बड़ी चुनौती है। और कोटा में जिस तरह से प्रहलाद गुंजल के बुलावे पर जा रही हैं, गुंजल खुद ही लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला से अपनी दूरी खत्म नहीं कर रहे हैं और लगातार बगावती तेवर अपनाए हुए हैं, तो फिर क्या इसमें भी कोई खेल है? अगर खेल है तो फिर पार्टी क्या इसे गंभीरता से ले सकती है, या फिर वसुंधरा राजे को लोग देखना चाहते हैं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पर हमला बोलते हुए जिस तरह से वो पहले बोला करती थी। और अभी भी, अभी भी बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि sachin pilot ने इस विधानसभा चुनाव में खुद को किनारे कर लिया है। हो सकता है एक बार फिर से, एक बार फिर से विधानसभा का चुनाव वसुंधरा राजे बनाम अशोक गहलोत का हो और दोनों तरफ से दो कद्दावर नेता टकराएं। मगर दूसरी तरफ लोग यह भी कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार के मसले पर अगर कांग्रेस के खिलाफ बीजेपी उतरती है तो फिर हो सकता है कि वसुंधरा राजे को नेपथ्य में रखा जाए। मगर वसुंधरा गुट भी रणनीति बना रहा है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हर इंटरव्यू में क्लीन चिट दे रहे हैं कि वसुंधरा राजे के खिलाफ कुछ निकला नहीं, तो क्यों नहीं इसे भुनाया जाए कि आखिर वसुंधरा राजे को बदनाम क्यों किया गया जब कोई भी आरोप साबित नहीं हो पाए तो। जबकि भ्रष्टाचार के खिलाफ तो rajasthan में बीजेपी सड़क पर उतर रही है। डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा अशोकनगर थाने में बैठे थे दो दिनों से धरने पर, वो गिरफ्तार कर लिए गए और गिरफ्तारी के बाद उन्हें चाकसू थाने ले जाया गया। चाकसू में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया। वो गए थे जल जीवन मिशन में मुकदमा दर्ज कराने के लिए, वहां तो मुकदमा दर्ज हुआ नहीं, उल्टे 144 के उल्लंघन का मुकदमा उनके और उनके साथ बैठे लोगों पर हो गया। राजेंद्र राठौड़ पहुंचे चाकसू और उन्होंने साथ दिया डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा का और कहा गया कि कल राजभवन में जाकर भ्रष्टाचार के खिलाफ जांच के लिए राज्यपाल को ज्ञापन दिया जाएगा। भ्रष्टाचार को लेकर बीजेपी एक मुहिम खड़ा करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि लगातार लगातार जिस तरह से आईटी घोटाला, उसके बाद खान घोटाला, जल जीवन मिशन घोटाला, फिर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे के खिलाफ घोटाले का आरोप डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा लगाए, तो एक तरह से लगातार जिस तरह से आरोपों की फहरिस्त बढ़ती जा रही है, उसे लेकर कहा जा रहा है कि बीजेपी के पास एक यही मुद्दा बचा है जिसे लेकर वो जा सकते हैं चुनाव में। मगर वसुंधरा राजे और आरएसएस का दिल मिले ना मिले, sachin pilot अशोक गहलोत का दिल मिले ना मिले, कोशिश पार्टी कर रही है और ये लोग भी आपस में कर रहे हैं कि कम से कम मिलते हुए दिखें, मगर बड़ी तस्वीर पटना में लिखी जाएगी क्या पता नहीं। अरविंद केजरीवाल ने तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बारे में नीच हरकत तक बोल दिया, तो फिर ये दिल कैसे मिलेगा और जिसमें मिल पाएगा क्या पटना में, पता नहीं, क्योंकि अध्यादेश को लेकर दिल्ली में जो अधिकार सुप्रीम कोर्ट के जरिए ऐसा कहा गया कि मिला था मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को, उसे अध्यादेश के जरिए खारिज किया गया है। तो अरविंद केजरीवाल ने शर्त रख दी है कि अगर जिस्म भी मिलाना है, दिल तो छोड़ दीजिए, तो फिर इस पर बात कीजिए, मगर कांग्रेस दूरी बना रही है। देखिए, कांग्रेस का ऐसा मानना है कि मोदी को हराया जा सकता है, ऐसी बात नहीं है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपराजेय हैं। सैंतीस फीसदी, करीब सैंतीस फीसदी, साढ़े सैंतीस फीसदी वोटों के साथ वो सत्ता में आए हैं और कांग्रेस को लगता है कि इसके अलावा, इसके अलावा जो तिरसठ परसेंट वोट हैं वो तो विपक्ष के हैं, वो अगर एकजुट हो जाएं तो हम सत्ता में आ जाएंगे। मगर मैं हमेशा कहता हूं कि राजनीति अंक गणित का खेल नहीं है, यहां पर खेल अलग ही है। इस नजरिए से समझें, इस नजरिए से समझें तो साढ़े छब्बीस फीसदी, साढ़े छब्बीस फीसदी वोट के साथ मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बन गए थे। मगर उस समय कमाल किया था वाम मोर्चा ने, जब अंठावन सीटें लाई थी। इस बार अंठावन सीटें कौन लाएगा? और 2004 के पहले कभी भी कांग्रेस 100 सीटों से नीचे नहीं गई थी। 2014 में 44 और 2019 में बावन सीटों पर है। बावन से बढ़कर क्या 100 के ऊपर जा पाएगी कांग्रेस? क्योंकि 118 से बढ़कर 145 हुई थी, तब साढ़े छब्बीस फीसदी वोटों के साथ सत्ता में आई थी। ये एक बड़ा सवाल है, गैप बहुत बड़ा अब है। इस गैप को भरने के लिए खुद पता नहीं क्या कर पाए, मगर जो संगठक हैं, जो साथ आने वाली पार्टियां हैं, उनका दिल मिलना बहुत जरूरी है, वरना ये गैप भरा नहीं जा सकता है। चाहे जितना भी कह लें, चाहे जितना भी कह लें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत या कांग्रेस के नेता की मोदी को साढ़े सैंतीस फीसदी वोट ही तो मिले हैं, मगर सबसे ज्यादा आजाद भारत में आज तक कोई वोट लाया है प्रतिशत में तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, जब साढ़े सैंतालीस फीसदी वोट के साथ दूसरी बार में वो प्रधानमंत्री बने थे। ऐतिहासिक सीट लेकर आए राजीव गांधी, तब भी सैंतालीस फीसदी का रिकॉर्ड तोड़ नहीं पाए। तो फिर, तो फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मोदी तो साढ़े सैंतीस फीसदी पर बने हैं। ये बीजेपी का बेस्ट रिकॉर्ड है, यहां से क्या ऊपर ले जा सकते हैं? लोग कह रहे हैं कि बीजेपी 17-18 सीटों का जो रिकॉर्ड है उनका बिहार का, उससे नीचे आएगी, महाराष्ट्र में नीचे आएगी, कर्नाटक में नीचे आएगी, मगर क्या केरल और पंजाब में कांग्रेस अच्छा कर पाएगी? महाराष्ट्र में कुछ अच्छा कर पाए मगर बिहार में अच्छा कर पाएगी, इसकी क्या गारंटी है? योगी की सीटें बढ़ी है तो लोकसभा में बढ़ जाएगी, तो वहां मेकअप हो सकता है क्या? मगर ये सब परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है, इसे लेकर अभी कुछ पुख्ता तौर पे कहा नहीं जा सकता, मगर सबकी नजरें पटना पर टिकी हुई है और पटना में राहुल गांधी भी जा रहे हैं। वहां पर राहुल गांधी के पास अब बड़ा प्लान है। उस प्लान के पहले वो चाहते हैं कि राजस्थान जैसे राज्य तो दुरुस्त हो जाए, अपना घर तो दुरुस्त हो जाए। होता है नहीं होता है, इस पर सबकी नजरें लगी रहेगी। आप देखते हैं rajasthan Tak. नमस्कार, जयपुर से शरद कुमार।